परिचय आज की सुभब बहुत अच्छी है हाँ पिता जी, आज चमकीली धूप का दिन है तो तुम्हारी पढ़ाई कैसी चल रही है? पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही है बहुत अच्छे आर्यन पिता जी, मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ हाँ बेटा पिता जी, ये सभी वहन जैसे की कारे, ट्रक, आदी इन्धन से चलते हैं? हाँ क्या अंत्रिक्ष शटल भी ऐसे ही इन्धन से चलते हैं? मेरे बेटे, उनमें विशेश प्रकार के इन्धन का प्रयोग किया जाता है ये विशेश प्रकार का इंधन कैसा होता है? अंतरिक शटल को उपर ले जाने के लिए उनमें बाहरी टैंक में हाइडोजन का उप्योग किया जाता है क्या तुम इस बारे में और अधिक जानना चाहोगे? हाँ पिता जी, इस पार्ठ में आप हाइडोजन और इसके योगिकों के बारे में सीखेंगे उद्देशे इस पार्ठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे आवर्त सारणी में हाइडोजन को खोजना तथा हाइडोजन के समस्थानिकों का वर्णन करना हाइडोजन के विचरन हाइडोजन के भौतिक तथा रासाइनिक गुण धर्मों की व्याख्या करना हाइड्राइडों का वर्णन करना आवर्त सारणी में हाइडरोजन का स्थान हाइडरोजन आवर्त सारणी का प्रथम तत्व है जिसकी पर्मानविक संख्या एक होती है चूँकि इसमें केवल एक एलेक्ट्रॉन होता है इसलिए इसका एलेक्ट्रॉनी विनियास एक एस की घात एक होता है हाइडरोजन के द्वैत व्यभार के कारण आवर्थ सारणी में इसके लिए उचित स्थान खोजना कठिन है क्यूंकि क्षारिय धातूं तथा हेलोजनों से इसकी समानता होती है क्षारिय धातूं की तरह इसके संयूजी कोश में केवल एक एलेक्ट्रॉन होता है हेलोजनों की तरह हाइडरोजन में भी अक्रिय गैस विन्यास पूर्ण करने से केवल एक एलेक्ट्रॉन कम होता है डाइ हाइडरोजन ह2 प्राप्ती हाइडरोजन ब्रह्मान में अति बहुल्य तत्व है यह ब्रह्मान के कुल द्रवेमान का लगभग 70 प्रतिशत है ब्रहस्पती तथा शनी ग्रह अधिकांच तह हाइडरोजन से बने हैं सूरे का आधे से अधिक द्रवेमान तथा कुछ अन्य तारे भी हाइडरोजन के बने हैं संयुक्त रूप में यह प्रिथवी की परपटी तथा महासागरों का 15.4 प्रतिशत भाग बनाता है प्रिथवी में इतना गुरुत्वा कर्शन नहीं होता कि यह हलके हाइडरोजन अनू को रोक सके इसलिए यह हमारे वायू मंडल में नहीं पाया जाता हाइडरोजन के समस्थानिक हाइडरोजन के तीन समस्थानिक होते हैं प्रोटियम इसकी परमानु संख्या एक और द्रव्यमान संख्या भी एक होती है इसमें एक प्रोटॉन होता है लेकिन इसके नाभिक में कोई निूट्रॉन नहीं होता और एक electron इसके 1s कक्षक में होता है इसे प्रतीक H से निरुपित किया जाता है इसकी प्रचुरता 99.985 प्रतिशत होती है Deuterium इसकी प्रमानु संख्या 1 और दरवेमान संख्या 2 होती है इसमें 1 proton होता है तथा इसके नाभिक में 1 neutron होता है और एक electron इसके एक S कक्षक में होता है इसे प्रतीक D से निरूपित किया जाता है इसकी प्रचुरता 0.056 प्रतिशत होती है ट्राइटियम इसके नाभिक में एक proton और दो neutron होते हैं और एक electron इसके एक S कक्षक में होता है यह अत्यंत दुरलब समस्थानिक है सामान्य हाइडोजन के 10 की घात 18 अणूँ में ट्राइटियम का केवल एक अणू होता है हाइडोजन के इस समस्थानिक की प्रकृती रेडियो धर्मी होती है और यह निम्न उर्जा वाले बीटा में उत्सर जित करता है इसकी प्रचुरता 10 की घात माइनस 15 प्रतिशत होती है डाइ हाइडोजन ह2 का विर्चन डाइ हाइडोजन का प्रयोगशाला में विर्चन प्रयोगशाला में हाइडोजन समाने तह तनु खनिज अमलों की दानेदार जिंक जैसी धातों से अभिक्रिया करते हुए बनाई जाती है दानेदार जिंक के कुछ टुकडे वुल्फ की बोतल में रखे जाते हैं जिसमें एक थिसल फनल और एक डिलिवरी ट्यूब लगी होती है थिसल फनल के जरिये तनु सल्फियूरिक अमल डाला जाता है अमल जिंक से अभिक्रिया करके हाइडोजन उत्पन करता है जो पानी के अधोमुखी विस्थापन द्वारा जार में एक कत्र कर ली जाती है सरंधना होने के कारण शुद्ध जिंक का उप्योग नहीं किया जाता और इसलिए कुछ देर बाद अभिक्रिया मंध हो जाती है इसलिए दानेदार जिंक का उप्योग किया जाता है जो अशुद्ध होती है और यह अभिक्रिया की दर बढ़ा देती है डाइ हाइड्रोजन का व्यापारिक उत्पादन जल का विद्यूत अब घटन इसमें अमलिक्रित या शारिक्रित जल का विद्यूत अब घटन किया जाता है उपकरणों में एक एनोडिक लिम्ब, कैथोडिक लिम्ब, अमलिक्रित जल तथा प्लाटिनम की पन्या शामिल होते हैं जल को अमलिक्रित करने के लिए हम तनू H2SO4 का उप्योग करते हैं तनू सल्फियूरिक अमल जल को विद्यूत अब घटनी के रूप में कारे करने लायक बना देता है जब एनोड और कैथोड एक बैटरी से जोड़े जाते हैं तो कुछ मिली एमपियर की हलकी विद्यूत धारा उत्पन होती है और वोल्ट मीटर की दोनों भुजाओं में बुलबुले दिखने शुरू हो जाते हैं एनोड वाली भुजा ऑक्सीजन का तथा कैथोड वाली भुजा हाइडरोजन का एकतरी करन करती है होने वाली अभिक्रिया निम्न है ह2SO4 का वियोजन ह2SO4 देता है 2H plus plus SO4 2 minus ह2O का वियोजन ह2O देता है H plus plus OH minus कैथोड पर अभिक्रिया H plus plus electron देता है H H plus H देता है H2 एनोड पर अभिक्रिया OH माइनस देता है OH plus electron 4OH देता है H2O plus O2 संपूर्ण अभिक्रिया 2H2O देता है 2H2 plus O2 एनोड पर SO4 2 minus आइनों की वी रियता में OH माइनस आइन मुक्त किये जाते हैं ऐसा इसलिए क्यूंकि एलेक्रोन का तवरित गती से त्याग करना SO4 2 minus आइन की अपेक्षा OH minus आइन के लिए अधिक आसान होता है चुकि सल्फियूरिक अमल इस होने वाली रासाइनिक अभिक्रिया में स्वेम भाग नहीं लेता इसलिए इसे अभिक्रिया का उत्प्रेरग कहा जा सकता है डाइ हाइडरोजन का व्यापारिक उत्पादन डाइ हाइडरोजन को लाल तप्त कोक के साथ वाश्प की क्रिया द्वारा भी तयार किया जा सकता है जैसा की नीचे वरनित है बनने वाली वाटर गैस, संशलेशित गैस, सिंग गैस भी कहलाती है तब वाटर गैस वाश्प में मिश्रित हो जाती है और तप्त Fe2O3 तथा Cr2O3 पर 770 केल्विन तापमान पर प्रवाहित की जाती है तब CO, CO2 में ऑक्सिक्रित हो जाती है तब CO2 और H2 का गैसिय मिश्रन दाब के अंतरगर्थ ठंडे जल में बुलबुले बनाता है जहां CO2 घुल जाती है और डाई हाइडोजन गैस बचती है जो बाहर निकल जाती है यह अभीक्रिया अंगार गैस स्रिती अभीक्रिया भी कहलाती है डाई हाइडोजन के गुरं धर्म भौतिक गुर्ण धर्म यह रंगहीन, गंधहीन, स्वाधहीन गैस होती है यह वायू से हल्की होती है और जल में अवीलय होने के कारण जल के अधो मुखी विस्थापन द्वारा एकत्र कर ली जाती है यह उच्च दहनशील होती है यह सभी तत्वों से हलकी होती है डाई हाइडोजन के रासाइनिक गुण धर्म हेलोजनों से अभिक्रिया हेलोजनों की हाइडोजन से अभिक्रिया शीलता निम्न है हैं डाइ ऑक्सिजन से अभिक्रिया हाइडरोजन डाइ ऑक्सिजन से अभिक्रिया करके जल प्रदान करती है डाइ हाइडरोजन के रासाइनिक गुणधर्म डाइ नाइटरोजन से अभिक्रिया हाइडरोजन डाइ नाइटरोजन से अभिक्रिया करके अमोनिया प्रदान करती है धातूं से अभिक्रिया हाइडरोजन धातूं से अभिक्रिया करके हाइड्राइड बनाती है जहां M एक चार धातु है उदाहरण के लिए डाइ हाइडोजन के रासाइनिक गुणधर्म धात्विक आइनों तथा धात्विक ऑक्साइडों से अभिक्रिया हाइडोजन धात्विक आइनों तथा धात्विक ऑक्साइडों से अभिक्रिया करके संगत धात्विक प्रदान करता है उदाहरण के लिए कार्बनिक योगिकों से अभिक्रिया जब हाइडोजन को लगभग 473 केल्विन तापमान पर उत्प्रेरक के रूप में पूर्ण तहा विभाजित निकेल की उपस्थिती में खादे तेलों पर प्रवाहित किया जाता है तो वे कठोर हो जाते हैं तथा खादे वसाओं में परिवर्तित हो जाते हैं डाय हाइडोजन के उप्योग इसे अमोनिया के संचलेशन में उप्योग किया जाता है नाइटोजन तथा हाइडोजन को हीटर पर से प्रवाहित किया जाता है जहां वे एक निश्चित आपान तक गर्म हो जाते हैं जिसके बाद वे संपीडित किये जाते हैं और तब रियाक्टर में प्रवाहित किये जाते हैं जहां अभिक्रिया होती है तत पश्चात मिश्रन को अप्शिष्ट हीट बॉयलर में भेज दिया जाता है जहां अमोनिया ठंडी होती तथा संचित की जाती है, जबकि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को रिसाइकल कर दिया जाता है. इसे वनस्पती घी के उत्पादन में उप्योग किया जाता है. अंतरिक्ष अनुसंधान में इसे रॉकेट इन्धन के रूप में उप्योग किया जाता है. विद्युत उर्जा उत्पन करने के लिए इसे इन्धन सेलों में उप्योग किया जाता है. हाइड्राइड हाइड्रोजन उत्कृष्ट गैसों के सिवाए आवर्त सारणी के अन्य लगभग सभी तत्वों के साथ संयोग करके द्वियंगी यौगिक बनाती है जो हाइड्राइड कहलाते हैं. हाइड्राइडों को निम्न प्रकार से वर्गिक रित किया जा सकता है. आयनी या लवनिय हाइड्राइड आयनी हाइड्राइड हाइड्रोजन और सारवधिक सक्रिय धात्वों के बीच बनते हैं. विशेशकर समुह एक और दो तत्वों के क्षार तथा क्षारिय मृदा धात्वों के साथ. इस समुह में हाइड्रोजन हाइड्राइड आयन के रूप में कारे करती है। वे अधिक धन विद्यूती धात्विक परमानों के साथ आबंधित होते हैं। पिघले हुए अलकली हेलाइड में लवणिय हाइड्राइड के विलेन का विद्यूत अबघटन निर्मित करता है एनोड पर H2 अभिक्रिया निम्नवत व्यक्त है शारधातु हाइड्राइड कार्बनिक यौगिकों से जल अंश हटाने के लिए भी उप्योग किये जाते है सह सयोजक या आणविक हाइड्राइड हाइड्रोजन P-Block के तत्वों के साथ आणविक यौगिक बनाती है ऐसे हाइड्राइडों के सामानने उदहरण CH4, NH3, H2O, HF इत्यादी हैं इन हाइड्राइडों का स्थायत्व समुह में निम्नता के साथ घटता है उदहरण के लिए एक आवर्त में व्याध्योत रनात्मक्ता बढ़ने के साथ स्थायत्व बढ़ता है उधारण के लिए सहसयोज़क या आनविक हाइड्राइड आनविक हाइड्राइडों को निम्नवत वर्गी करित किया जाता है इलेक्ट्रॉन स्मृद्ध आनविक हाइड्राइड इन हाइड्राइडों में केंदर के परितह एलेक्ट्रोनों के एक या अधिक एकाकी युग्म होते हैं जो अधिक वैद्योत रनात्मक तत्व होते हैं उदारन के लिए जल में दो एकाकी युग्म होते हैं एलेक्ट्रोन परिशुद आन्विक हाइड्राइड इन हाइड्राइडों में लुइन्स रचना हेतू एलेक्ट्रोनों की अपेक्षित संख्या होती है मीथेन एलेक्ट्रोन परिशुध आन्विक हाइड्राइड का एक सामानने उधारण है एलेक्ट्रोन निून आन्विक हाइड्राइड इन हाइड्राइडों में एलेक्ट्रोनों की संख्या उससे कम होती है जितने लुइंस रचना के लिए आवश्चक होते हैं डाइबोरेन ऐसे आन्विक हाइड्राइड का एक सामाने उधारण है धात्विक या अरसमी कर्मितिय या अंतराकाशी हाइड्राइड ये हाइड्राइड सामाने तह निम्नद्वारा बनते हैं D ब्लॉक के समुह 3,4,5 की संक्रमन धातों समुह 6 की CR धातो F ब्लॉक के तत्व D ब्लॉक के समुह 7,8,9 के तत्व हाइड्राइड नहीं बनाते आवर्त सारनी के समुहु 7, 8, 9 की धात्वों की हाइड्राइड बनाने में यह असमर्थता डीम ब्लॉक का हाइड्राइड अंतराल कहलाती है इन यौगिकों में H पर्मानु धात्विक जालकों में अंतराकाशी स्थितियां ग्रहन करते हैं उधारन के लिए SCH2-LAH2.87 क्या आप जानते हैं? बोईंग ने नया हाइड्रोजन चालित विमान प्रस्तुत किया है बोईंग नए विमान को अधिक पर्यावरन अनुकूल बनाने की दिशा में कारे कर रही है बोईंग व अन्य कंपनियों ने ऐसे नए विमान विकसित किये हैं जो वैकल्पिक उर्जा का उप्योग करें विमान के आगामी परिक्षन करने से बोईंग को इन्हन सेल तथा उन अन्य प्रोध्योगी कियों का सर्वोत्तम उप्योग समझने में मदद मिलेगी जो इसने विमान के लिए चुनी है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं हाइड्रोजन आवर्थ सारनी का प्रथम तत्व है जिसकी पर्मान्विक संख्या एक होती है प्रोटियम, डियोटीरियम और ट्राइटियम हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक है प्रयोग्षाला में हाइड्रोजन सामाने तह तनु खनिज अमलों की दानेदार जिंक जैसी धातूँ से अभिकरिया करते हुए बनाई जाती है हाइड्रोजन रंग हीन, गंध हीन, स्वाध हीन और उच्च दहनशील गैस है हाइड्रोजन हेलोजन से अभिक्रिया करके हाइड्रोजन हेलाइड्स बनाती है हाइड्रोजन डाइ ऑक्सिजन से अभिक्रिया करके जल प्रदान करती है हाइड्रोजन डाइ नाइट्रोजन से अभिक्रिया करके अमूनिया प्रदान करती है हाइड्रोजन धातूं से अभिक्रिया करके हाइड्राइड बनाती है हाइड्रोजन धातू आइनों तथा धातू अक्साइडों से अभिक्रिया करके संगत धातूं प्रदान करता है हाइड्राइडों को आएनी सहसयूजी तथा धात्विक हाइड्राइडों के रूप में वर्गी क्रेद किया जा सकता है